जो आंदोलन कर रहे हैं उनके पास वो सामर्थ्य नहीं है कि वो पैसा इकट्ठा करें, लेकिन आंदोलन का नेतृत्व करने वाला जो व्यक्ति उसी बीच से पैदा हो जा रहा है, वो फॉर्चूनर कहाँ पा जा रहा है, तेल कहाँ से पा जा रहा है, वीआईपी होटल में कहाँ से रुक रहा है।
उत्तर प्रदेश में पीसीएस आरओ एआरओ परीक्षा को लेकर लगातार प्रदर्शन जारी है। प्रयागराज में हजारों की तादाद में छात्र मौजूद हैं, मांग कर रहे हैं कि ये जो दो पालियों में हो रही है वो एक पालियों में परीक्षा कराई जाए। हालांकि आयोग अभी भी वहीं पर अड़ा हुआ है। हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री Om Prakash Rajbhar जी हैं। राजभर जी, लगातार ये प्रदर्शन जारी है, रात में भी वहां मौजूद थे। आखिर Samajwadi party भी लगातार घेर रही है, क्यों अब नहीं मान रहे हैं आप लोग, क्या है पूरा?
परीक्षा हम लोग भी दिए हैं, आप भी दिए होंगे, सब लोग परीक्षा देते हैं। परीक्षा दो शिफ्ट में होती है, पहली पाली और दूसरी पाली। तो परीक्षा चाहे पहली पाली में हो चाहे दूसरी पाली में हो, परीक्षा देने में क्या दिक्कत है। और ये जो आंदोलन है, ये आंदोलन के सूत्रधार Samajwadi party के लोग हैं। आप उसका वीडियो देखिए इलाहाबाद का, कि लाल गमछा टांगे हुए और Samajwadi party का टोपी लगाए हुए आगे आगे चल रहे हैं, और वो गरीब कमज़ोर जो बेचारे हैं उनको पीछे पीछे किए हुए हैं, ये लोग घूम रहे हैं। अब आंदोलनकारी जो आंदोलन कर रहे हैं उनके पास वो सामर्थ्य नहीं है कि वो पैसा इकट्ठा करें, लेकिन आंदोलन का नेतृत्व करने वाला जो व्यक्ति उसी बीच से पैदा हो जा रहा है, वो फॉर्चूनर कहाँ पा जा रहा है, तेल कहाँ से पा जा रहा है, वीआईपी होटल में कहाँ से रुक रहा है। तो ये कहीं ना कहीं से Samajwadi party का संरक्षण है।
आपके हिसाब से ये प्रदर्शन प्रायोजित है Samajwadi party की तरफ से?
सौ परसेंट है महाराज।
लेकिन साफ तौर से Samajwadi party कह रही है कि बीजेपी के लोग लाठी चला रहे हैं, ये यही सरकार है, अड़े रहिए, वहाँ पर खड़े रहिए, बटेंगे नहीं और एक रहिए, इस तरीके के लगातार कटाक्ष कर रहे हैं।
जिसकी सरकार होती है, पुलिस जो सरकार निर्देश देती है उस हिसाब से काम करती है। पुलिस कोई पार्टी नहीं है। कल सपा की सरकार थी तो उनके साथ थे, परसों बसपा की सरकार थी तो उनके साथ थे, कार्यकाल में काम किए। कांग्रेस की सरकार थी, जिसकी भी सरकार रहती है उसके इशारे पर काम करते हैं। तो वो सरकारी कर्मचारी अधिकारी हैं, किसी पार्टी के झंडा लेके नहीं घूमते हैं, डंडा लेके घूमते हैं, बंदूक लेके घूमते हैं।
लेकिन छात्र कह रहे हैं कि एक पाली में कराने से दिक्कत क्या है? वो एक पाली में करा दें, अगर एग्ज़ाम दो पालियों में हो रहा अलग अलग और दो अलग अलग एग्ज़ाम है, एक सात आठ को है, फिर बाईस तेईस को है, तो एक ही साथ करा दें।
देखिए, व्यवस्था समुचित करने में दिक्कत होती है। अगर एक ही व्यवस्था में, जैसे इस कमरे के अंदर परीक्षा हो रही है और पूरी सिक्योरिटी लगी है, तो पहली पाली में लोगों ने परीक्षा दे दिया, फिर वही सुरक्षा वही सिक्योरिटी दूसरी पाली में करा देगी परीक्षा, तो क्या दिक्कत है?
एक मत और है छात्रों का, उनका कहना है कि अगर दो पाली में होगा तो अगर पेपर सरल या कठिन आता है उसमें दिक्कत होगी कि किसका सरल आया किसका कठिन आया। दूसरा कहना है कि इससे पेपर लीक होने की संभावनाएं ज़्यादा हैं और साफ-साफ कहीं ना कहीं जो फाइनल लिस्ट बनेगी उसमें जो मेरिट आएगी उसमें भी बहुत अंतर आएगा, इस वजह से भी वो टेक्निकलिटी बता रहे हैं कि
अगर जो उनको दिक्कतें हैं वो लिख करके हमको दें तो हम उस पर विचार करें। और मैं फिर कह रहा हूँ कि कई चैनलों पर चल रहा है, Samajwadi party के नेता उस आंदोलन में शामिल हैं, आगे आगे नारा लगा रहे हैं। ये क्या ड्रामा कर रहे हैं? आंदोलन हम लोग भी किए हैं, मंडल कमीशन लागू करो वरना कुर्सी खाली करो, कचहरी पर बैठ करके हम लोग इत्मीनान से प्यार से हम लोग पंद्रह दिन थे, आज सत्ताईस परसेंट आरक्षण जो लागू हुआ है, कांशीराम जी के आंदोलन, बीपी सिंह की देन कि आज वो आरक्षण लागू हुआ है, तो हम लोग भी आंदोलन किया, ऐसा नहीं है। लेकिन लोकतंत्र में जो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जी ने संविधान में व्यवस्था दी, वो सिस्टम से हम करते हैं। आपको अपनी बात कहने के लिए हर जिले पर प्रदेश मुख्यालय पर स्थान चयनित है, आप आओ करो, लेकिन आप कानून अपने हाथ में लोगे तो भाई तो पुलिस लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल करेगी ना। कल तो सवाल जवाब उसको देना है कि Om Prakash Rajbhar, अखिलेश और मायावती को देना है। जिनकी ड्यूटी जहाँ है उनकी ना ड्यूटी है, वो जवाब देंगे ना। इस नाते जो है ये जो कर रहे हैं अच्छा नहीं कर रहे हैं।
तो साफ तौर से उत्तर प्रदेश के कैबिनेट मंत्री Om Prakash Rajbhar का मानना है कि ये पूरा जो प्रोटेस्ट हो रहा है ये प्रायोजित है, फॉर्च्यूनर से इसके नेता घूम रहे हैं और कहीं ना कहीं Samajwadi party इस पूरे प्रदर्शन के पीछे है। लखनऊ से कैमरा पर्सन दीप दुबे के साथ आशीष श्रीवास्तव, आज तक।